हालो बच्चो वेलकम बैक वेलकम बैक टू बहुत इक लासेज माने विद दीपक सानी बच्चे जो हमारा आज का टोपिक है वो है कोमन पोटेंशल और हमें लोस ओफ एनरजी फइंड करनी है ठीक है बच्चे आज का लेक्चर बहुत कंसेप्च्वल होने वाला है तो ध्यान समझेगा बहुत इजी टोपिक है ठीक है इसको एक एक एकशांपल के थूरू समझते डेफिनेशन हम बात में बात करेंगे डेफिनेशन की बच्चे आपके दो फ्रेंट्स है एक सोनू और एक मोनू सोनू के पास एक कपैसिटर है जिसकी कपैसिटी कितनी है चीटू मोनू था इसने भी अपने कपैसिटर को V2 V2 पोटेंशल से क्या कर रहा है चार्ज कर रहा है यानि इसके कपैसिटर का पोटेंशल कितना हो गया V1 इसका कपैसिटर का पोटेंशल कितना हो गया V2 अब इन्होंने क्या किया बच्चे अपने अपने कपैसिटर को बैटरी से डिसकनेक्ट किया और क्या कर दिया इनको कंबाइन कर दिया कनेक्ट कर दिया दोनों कपैसिटर को यानि बच्चे क्या हुआ यह जो सोनू का कपैसिटर था वो यह और जो मोनू का कपैसिटर था वो यह दोनों को क्या कर दिया कनेक्ट कर दिया कब बैटरी से डि काँ फ्लो करता है आपने पढ़ा है जो फ्लो करता है हाई प्रेशर से लो प्रेशर फ्लो करता है जो हीट होती है वो कहां से काँ फ्लो करती है जो हीट होगी वह भी आपके हाई टेंपरेचर टू लो टेंपरेचर फ्लो करती है यानि इसका मतलब यह है कि जब आपने इन दो कापसिटर को आपसमें तो क्या हुआ होगा तो सबसे पहले तो इसका पोटेंचल ज्यादा है किस्से इसका क्टेंचल ज्यादा है due बात समझ आ रही है बचे जब इसने इसको इस पोटेंशल से चार्ज किया तो कितना चार्ज आ गया इसके उपर Q1 इसके उपर कितना चार्ज आया Q2 पोटेंशल V1, पोटेंशल V2, V1 is greater than V2 इतनी बाते किलियर हुई दोनों को connect कर दिया गया जब दोनों को connect किया तो होगा क्या बचे जो चार्ज जो फ्लो करेगा वो कहां से कहां करेगा हाई पोटेंशल से लो पोटेंशल फ्लो करेगा किलियर है कहां से कहां करेगा बचे हाई पोटेंशल से लो पोटेंशल और high potential किसका है, हमने माल लिया, पहले वाले capacitor का high potential था, दूसरे वाले का potential क्या था, कम था, लेकिन बच्चे जो charges का flow होगा, वो कब तक होगा, बताओगे, बच्चे charges का flow तब तक होगा, जब तक दोनों के potential सेम नहीं हो जाते, किलियर है, बच्ची यही तो पढ़ाता, heat भी कब तक flow होती है, जब तक कि दोनों body आपस में क्या ना हो जाए, दोनों का temperature क्या ना हो जाए, सेम, सेम process तो है इसमें भी, मतलब इसका potential अलग था, इसका potential अलग था, इसका potential जादा था, इसका potential कम था, और आपने क्या पढ़ा है, higher potential से lower potential की तरफ charge flow करेंगे, लिपर्ट कब तक करेंगे, जब तक कि इसका potential और इसका potential सेम नहीं हो जाता, ये बात ध्यान रखिएगा बचो, और जो equal potential, यानि दोनों का potential equal नहीं हो जाता, तब तक ये flow करते रहेंगे charges, और जो equal potential है, उसी को तो क्या बोलते हो, common potential, मतलब इसका potential भी वी होगा, और इसका potential भी होगा, कब जब ये दोनों equal potential हो जाएगा, किलियर है, ये ही definition किसकी है बचे, common potential की, क्या है definition, चलिएगा देखते हैं, when two capacitors charged to different potential are connected, यानि ये charge है, ये charge है, आपने क्या किया इन दोनों को connect कर दिया, then charge flow from the one at higher potential to the other at lower potential, ये भी बात कर ली हमने, कि higher potential से कहाँ flow करेगा, lower potential में flow करेगा, second क्या पढ़ा है बचे, the flow of charge continuously till their potential become equal, charges का जो flow होगा, वो कब तक होगा, जब तक कि दोनों, इसका भी और इसका भी potential क्या नहीं हो जाता, equal नहीं हो जाता, और उसी, the equal potential of the two capacitors is called common potential, और उसी potential को तो क्या बोल रहे हो, common potential, याद आया, समझ आई, छीक है बचे, अब इसकी value कैसे find करनी है, एक बाद बताईएगा, बचे, example के तोर पे हम ये मान लेते हैं, कि जब इसने, sonu ने V1 वोल्ट की बैटरी से इसको चार्ज किया, potential कितना था, इसका V1, चार्ज किया, तो इसके पास example ले रहे है, बचे, इसमें मान ले समझ बचे, जो चार्ज किया था, ये क्या वहा 5 कुलम से चार्ज था, ठीक, इसका जो चार्ज था, ये कितना था, बचे, 3 कुलम से चार्ज कर दिया था, इसने, किसने, आपका मोनू ने, बट जब दोनों को connect किया गया, आप बताओगे, यानि इनको connect करने से पहले total चार् अच्छा बच्छे जब आपने connect कर दिया तो charge का flow हुआ होगा तो हम यह मानते हैं यानि आपने पढ़ा यह 5 कुलम charge था और यह कितना था 3 कुलम charge था बट इसमें से कुछ charge flow होकर कहा चले जाएंगे second वाले capacitor में क्यों क्योंकि higher potential से lower potential आपने पढ़ा है अभी की flow करेंगे ठीक है तो हम ऐसा कहते हैं कि बच्छे वन कुलम charge flow कर यहां गया तो इसके पास कितना बचेगा 4 कुलम charge 1 कुलम charge flow होकर कहा आ गया second वाले capacitor में तो इसका भी charge कितना हो गया 4 कुलम तो आप मुझे बताओगे अब total number of charge कितना होगा connect करने के बाद total number of charge connect करने के बाद कितना बचे तो answer यही होगा अब भी कितना है 8 है अब भी कितना है 8 है इसका मतलब यह है कि connect करने से पहले और connect करने के बाद आपका जो potential जो charge था वो क्या था same तो बचे यही condition हमको लिखनी है देखो क्या करना है बचे यही condition हमें लिखनी है समझनी है कि चो total charge है कौन से connect करने से पहले यानि बचे total charge कौन से वाली initial condition की बात कर रहे है initially condition की बात कर रहे है जब आपने इनको बैटरीज को नहीं हटाया था यह दोनों बैटरीज लगी भी थी equal to क्या total charge total charge बचे कब जब यह क्या condition थी आपकी finally condition की बात थी finally जब आपने इन बैटरीज को हटा कर इनको connect कर दिया था तो total charge यानि connect करने से पहले वाले charge equal to connect करने के बाद के जो total charge होंगे वो equal होते हैं आप एक बात बताएगा connect करने से पहले कितना इसका charge कितना है q1 इसका charge कितना है q2 तो total charge कितना हो जाएगा q1 plus q2 equal to total charge connect करने के बाद हमने ऐसा माना बच्चे पहले charge Q1 था बट इसमें से charge निकल कर इसमें आ गए तो इसमें charge कितना बच्चा Q1 डेस माल लेते हैं charge change हुआ था ना बच्चे तो Q2 डेस ये charges क्या है equal रहेंगे पहले वाले charge equal to बाद वाले charge this is equation first अब बच्चे इसका charge निकालना है आपको charge का formula पता है Q equal to क्या होता है C into V ठेक तो Q1 निकालेगा यहां से Q1 कितना हो जाएगा C1 into V1 इसका charge निकालेगा Q2 कितना हो जाएगा C2 into V2 या गया यहाँ पर इसका charge कितना होगा बच्चे देखेगा इसमे Q1- कितना हो जाएगा capacity कितनी है C1 potential कितना है V potential कितना है V Q2- बताओगे Q2- कितना हो जाएगा Q2- होगा C into V capacity कितनी है C2 बच्चे potential कितना है इसका भी potential क्या है V जिसको आप common potential बोल रहे हो यानि इन चारों की values आपको पता है values रख दो value रखो किती हो जाएगा बच्चे C1 V1 plus C2 V2 equal to Q1- कितना है C1 V plus C2 V आप क्या कर सकते हो V को common ले लो C1 V1 plus C2 V2 equal to V common आ जाएगा क्या बच्चा C1 plus C2 और V equal to C1 V1 plus C2 V2 upon में क्या C1 plus C2 और V क्या था बच्चे V को ही तो आप क्या बोल रहे थे common potential है तो यह formula किसका बन जाता बच्चे common potential का common potential का इसको किस form में भी लिख सकते हो बच्चो देखेगा C1 V1 क्या है Q1 तो V equal to यह हो जाएगा Q1 C2 V2 क्या है Q2 Q2 upon में क्या C1 plus C2 तो आप इसको words की form में कैसे लिखोगे बच्चे फोर्मुले को Q1 Q2 क्या है तोटल चार्ज क्या है यह तोटल चार्ज और C1 C2 क्या थी कपैसिटी थी तो यह हो जाएगा आपका तोटल कपैसिटी यह क्या है आपका common potential का फोर्मुला आजाता है बचे इस बात का ध्यान लखेगा इन्हीं का हम को यूज करना है ठीक है क्या फोर्मुला है common potential का C1 V1 प्लस C2 V2 अपॉन C1 प्लस C2 और यह हम इस फोर्म में भी लिख सकते Q1 प्लस Q2 यह नि टोटल चार्ज अपॉन टोटल कपैसिटी और यही फोर्मुला तो हमने potential का भी पढ़ा था potential क्या होता है चार्ज अपॉन कपैसिटिन्स बस common potential है तो टोटल चार्ज अपॉन टोटल कपैसिटी आ जाएगा टोटल कपैसिटिन्स आ जाएगा क्लियर है देखेगा आब एक special case है special case क्या देखना है बट मौनू के पास बैटरी नहीं थी, मौनू के पास बैटरी नहीं थी, यानि उसने अपने कपेसिटर को चार्ज किया ही नहीं, यानि अब यह क्या, यह तो चार्ज है, बट यह क्या है, अंचार्ज है, जब आप इसको किसी बैटरी से कनेक्ट करोगे ही नहीं, तो यह second capacitor is uncharged, अगर second capacitor uncharged है, तो बच्चे उस case में क्या हो जाएगा, V2 कितना होगा, 0 यानि potential नहीं है उसके पास, यानि बैटरी नहीं थी, potential कितना है इसका, 0, uncharged है, किसी तरह का कोई charge नहीं है, तो V2 की value क्या रखोगे बच्चे, 0, तो यहाँ पर common potential जो होगा, यानि जो V की value होगी वो कितनी आएगी बच्चो, C1 V1, यह वाली टर्म तो 0 हो जाएगी, upon C1 plus C2, यह आपका formula बन जाता है, ठीक, आप ऐसे भी समझ सकते हो, कि यह charge अगर नहीं है, uncharged body है, uncharged capacitor है, तो इसके पास charge कितना, 0, यानि Q2 कितना हो जाएगा, 0, अगर यह Q2 0 हो गया, तो यह पूरा क्या हो जाएगा, 0, Q1 upon C1 plus C2, और Q1 की value रख देगो, C1 V1, तो formula हो जाएगा, C1 V1 upon C1 plus C2, clear है यह concept किसका था, यह concept था, common potential का, ठीक है, बात समझ आती है बच्छे, इस्क्रीन सोट ले ली जिएगा, अब बात करते हैं किसकी, loss of energy की, loss of energy, बच्छे, यह formula जहान से रखिएगा, इसका use करने वाले हम, loss of energy में, C1 V1 plus C2 V2 upon C1 plus C2, ठीक है, loss of energy क्या है, यानि इसका मतलब यह बच्छे, जब आपके पास दोनों, आपने दोनों capacitor को, बैटरी से connect किया हुआ था, ठीक है, अब आपने बैटरी हटा कर, बैटरी को disconnect करकर, क्या कि आपने दोनों को combine कर दिया, दोनों को connect कर दिया, तो आपकी energy का कुछ loss होता है, और वो यही पूछ रहा है कि energy कितनी loss होती है, आपको वही find करना है, यानि बच्छे क्या है, loss of energy, loss of energy, ठीक, आप मुझे एक बात बताईएगा, आपने energy की form पड़ी थी, जब आप किसी capacitor को charge करते हो, तो energy कितनी बच्छे, energy का formula आप लोगों ने पढ़ा था, कि u equal to होता है, 1 by 2 c into v square, c into v square, ठीक, अब जो u है, वो क्या है, potential energy, तो अब पहले वाले case में देखेगा, जो मौनू के पास, जो मौनू के पास, या सोनू के पास जो capacitor था, उसके पास क्या है, उसके पास जो potential, जो capacitor था, उसके energy कितनी थी, तो वो निकल जाएगी, आपकी u1, उसके पास potential energy निकल जाएगी, u1 equal to 1 by 2, capacity कितनी थी, उसकी c1, potential कितना था, v1 square, ठीक बच्छे, 1 by 2 C2 और यह हो जाएगा आपका V2 का स्क्वायर क्योंकि उसने दूसरी बैटरी से कनेक्ट किया वा था पोटेंशल उसका V2 था तो आप कह सकते हो कि जो टोटल एनर्जी होगी पहले वाली तो टोटल एनर्जी इनिशली जो होगी कनेक्ट करने से पहले जो आपकी एनर्जी ह होगी वो कितनी होगी तो टोटल एनर्जी आप निकाल सकते हो क्या हो जाएगा U1 प्लेस U2 कितना हो जाएगा इनिशली निकाल रहे हो इनिशल की आपकी पोटेंशल एनर्जी 1 by 2 C1 V1 स्क्वायर 1 by 2 C2 V2 स्क्वायर ठीक भचे इस इक्वेशन फस्ट कंसिडर कर लीजीगा इसको अब हुआ क्या है जब आपने दोनों कपैसिटर को कनेक्ट कर दिया अभी अभी देखो डियाग्राम क्या था जब आपने दोनों कपैसिटर को कनेक्ट कर दिया था तो हुआ इसका पोटेंशल कितना वी इसका पोटेंशल कितना वी इसके पास चार्ज कितना था चार 1 by 2 C1 into V और इसके पास potential energy कितनी हो जाएगी बच्चे 2 यानि 1 by 2 C2 into V और आपको पता है C into V स्क्वार है तो उस्क्वार लगा दीजिएगा तो यानि after second condition के बाद आपकी जो potential energy होगी potential energy होगी total potential energy किसके case में बच्चे आपके final के case में final potential energy कितने होने वाली है दोनों को बच्चे add कर दीजिएगा तो कितना हो जाएगा 1 by 2 C C1 V स्क्वार प्लस 1 by 2 C2 into V स्क्वार बताएगा इतनी बात समझ आती है बच्चे क्या कर सकते हैं final 1 by 2 बच्चे यहां से V स्क्वार कॉमन ले लो तो क्या बच्चेगा C1 प्लस C2 V स्क्वार आपने कॉमन ले लिया और अभी थोड़ी देर पहले formula पढ़ा है common potential का क्या पढ़ा था बच्चे common potential का formula आपने पढ़ा है common potential का formula C1 V1 plus C2 V2 upon C1 plus C2 बच्चे जो V है यह इसमें क्या था common potential ही तो था तो इसका formula आपने देखा भी C1 V1 plus C2 V2 upon C1 plus C2 बस इसमें value रख दीजिएगा जब आप इसमें value रखोगे इसकी तो क्या बनेगा देखिएगा तो final जब potential energy होगी उनको connect करने के बाद आपको क्या मिलने वाली है 1 by 2 C1 plus C2 बच्चे V की value रखिएगा और इसका square करिएगा तो क्या है C1 V1 plus C2 V2 इसका square upon में C1 plus C2 और इसका भी square C1 plus C2 से C1 plus C2 cancel हो गया ठीक क्या बचा है final potential energy आगी आपके पास 1 by 2 C1 V1 plus C2 V2 cow square upon C1 plus C2 बचे कुछ नहीं है simple सा एक formula आपको पता होना चाहिए potential energy का formula क्या था तो connect करने से पहले यानि battery को disconnect करने से पहले दोनों की potential energy निकालो उनको combine उनको add कर दो तो total potential energy आजाएगी disconnect करने से पहले फिर उसके बाद आपने क्या किया जब दोनों को connect कर दिया तो उसके बाद आपको potential energy का formula पता ही है इसका निकालिएगा potential energy इसकी निकालिएगा दोनों को add कर दो इसके लावद तो कुछ नहीं किया बचे और हमने क्या किया वी की value रगदी आगे देखेगा करना क्या है बचे यहां से हमारी पास आ गई यह हो गई equation 2 यह equation हो गई second अब आपको क्या निकालना है loss of energy निकालनी है जहां से समझेगा बचे loss of energy अब आप मुझे बताईएगा जो ज़्यादा energy होगी वो कौन से case में होगी वो पहले वाले case में होगी यह दूसरे वाले case में होगी यानि जब बैटरी से connect थे दोनों के दोनों कपेसिटर तब उनके पास total energy जो थी वो ज़्यादा थी या जब उनको disconnect कर दिया गया उन दोनों को connect कर दिया गया तब उनकी energy जादा थी किस case में जादा थी बच्चे तो answer ये होगा जब आपने जब sonu ने और monu ने अपनी अपनी बैटरी से अपने अपने capacitor को connect किया हुआ था तब उनकी energy क्या थी maximum होती है जब वो बैटरी को disconnect कर देंगे अपने capacitor से तो बच्चे capacitor के जो potential यानि potential energy हो जाएगी वो क्या हो जाती है कम तो initial की condition में यानि क्या हो जाएगा बच्चे initial potential energy minus final potential energy आपको minus करनी पड़ेगी तो confusion किसमें रहता है final minus initial मत करिएगा आप हमेशा क्या करते हो जादा minus कम करते हो जादा minus कम कब किस condition में energy जादा थी पहली condition में जब आपने disconnect नहीं किया था ठीक है energy किसकी कम होती है जब आप connect कर देते हो दोनों capacitor को तो energy क्या हो जाती है potential energy कम हो जाती है ठीक है बच्चे तो ये ध्यान लखिएगा तो बाकी बच्चे physics का concept हो गया खतम अब केवल और केवल maths का concept बचा है जिसको mathematics आती है बच्चे वो इसको derivation को कर लेगा बायो वालों को थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा ठीक है बच्चो ध्यान से देखते रहेगा क्या कर रहे है तो loss of energy निकालनी है तो बच्चे initial की value रखो यह आपने initial की condition निकाली थी 1 by 2 C1 V1 square plus 1 by 2 C2 V2 square आगया minus यह रखियेगा value 1 by 2 यह क्या है C1 V1 plus C2 V2 square whole square upon क्या है C1 plus C2 यह condition आपकी आ जाती है बच्चे अब आपको करना क्या है simple अब solve करते रहो पूरी maths है देखियेगा बच्चो 1 by 2 1 by 2 1 by 2 1 by 2 को मैं common ले रहा हूं तो यहां से loss of energy जो आएगी loss of energy जो आएगी बच्चे वो कितनी आएगी 1 by 2 हमने common ले लिया तो बचा क्या है यहाँ पर C1 V1 square second condition में बचा C2 V2 square minus यह बचेगा C1 V1 plus C2 V2 इसका क्या है whole square upon में बचेगा नीचे C1 plus C2 यह आपके पास है क्या करना है C1 और C2 को lcm ले लिजेगा बच्चे C1 plus C2 आपका lcm आ जाएगा lcm लेना आता ही होगा बच्चो C1 plus C2 इसके नीचे 1 इसके नीचे 1 इसकी multiply इसके साथ इसकी multiply इसके साथ यह as it is तो ही हो जाएगा आपका C1 V1 square और ही हो जाएगा C1 plus C2 ठीक है फिर प्लस C2 और V2 square इसकी multiply इसके साथ तो ही हो जाएगा C1 plus C2 minus यह as it is आएगा C1 V1 plus C2 V2 का whole square यह आपका यहां से आगया बच्चे ठीक आपको करना क्या है formula खोल दीचिएगा formula जो आपके लग रहा है इसमें multiply करो और बाकी formula खोल दीचिए यह क्या है देखो बच्चे यहां पर देखो इसकी multiply करेंगे तो C1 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 square हो गया C1 square V1 square second वाली condition करेंगे तो यह हो जाएगा C1 C2 और V1 square plus इसकी multiply करेंगे तो C1 C2 V2 square और इसकी multiply इसमें करेंगे तो बच्चे क्या हो जाएगा देखेगा C2 square और V2 square ठीक और इसमें A plus B का whole square का formula खोलिएगा क्या होता है formula बच्चे यह होता है आपका minus bracket लगाएगा A का square यानि C1 और V1 का square plus C2 V2 का square plus 2 into A B A और B यानि क्या हो जाएगा C1 V1 और C2 V2 यह आपका formula खुल गया और नीचे क्या हैगा बच्चे नीचे सेम वही चलता रहेगा जो चल रहा था क्या था C1 plus C2 अब यह bracket open करोगे तो बच्चे जो यह sign आपके सारी change हो जाएगे जो plus है वो क्या हो जाएगा आपका minus clear बच्चे एक calculation जो होगी जो भी आपका ही है यह ध्यान से करिएगा बहुत बच्चे mistake कर देंगे इसमें खास कर बायो वालो वन बाय टू देखेगा और यह C1 और C2 इसके साथ लिखेगा C1 plus C2 इसके साथ आगया देखो हो क्या रहा है आपको क्या दिखाए दे रहा है cancel कुछ हो रहा है क्या C1 square V1 square C1 square V1 square यह बच्चे cancel हो गया ठीक, c2 square, v2 square और यह आपको दिखा जाएगा, c2 square और v2 square यह भी cancel हो गया, ठीक है, बचा क्या है, यह बचा है, c1, c2, c1, c2, c1 और c2, common ले लिजिएगा, आप दिखाए दे रहा है, तो यह common आ जाएगा, क्या common आ गया बच्चे, c1, c2, common आ गया, क्या बचा है, v1 square, आप पर क्या बचेगा, बचे, minus 2, v1, v2, और आपको बचाएगा, क्या सीज का formula है, a square plus b square minus 2ab, तो यह हो जाएगा, c1, c2, upon 2, c1, plus c2, और बच्चे, यह formula किसका बन जाएगा, v1 plus, sorry, v1 minus, v2 का whole square का formula बन गया, यह formula बन जाता है, बचे, whole square का, तो, यहाँ से, यह आपने क्या निकाली, loss of energy का formula आपका यह जाता है, यानि, इसको आप simplify करके, थोड़ा हलिख सकते हो, यह हो जाएगा, 1 by 2, c1, c2, upon c1, plus c2, v1 minus, v2 का whole square, यह आपका derivation है, complete हो जाता है, बचे, फिर दुबारा, वही special case देखना है, हमको, हमने case क्या था, कि अगर, जो second वाला capacitor है, जो हमारा second वाला capacitor है, अगर वो uncharge हो, तो क्या होगा, अगर second वाला capacitor आपका uncharge होगा, if second capacitor is uncharge, तो क्या होगा, बचे, v2 की value क्या हो जाएगी, 0, v2 की value क्या हो जाएगी, 0, और क्या बचने वाला है, आपका ही, तो loss of energy जो आएगी, loss of energy, यानि जब आप उसको battery से connect करके, करते वे, battery को disconnect करके, आपस में connect कर दोगे, तो जो energy का loss होगा, वो कितना होगा, 1 by 2, c1, c2, upon c1 plus c2, या आया, और बचे, यहाँ पर v2 क्या हो जाए या आपका हो गया, loss of energy, यह कौन सा case है, जब second capacitor आपका uncharge होगा, और यह कौन सा case है, जब दोनों के दोनों capacitor आपके क्या होंगे बचे, आप किसी external source से charge कर रहे होंगे पहले, ओके बचे, तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे, next lecture में, thank you बच्चो